15 अगस्त उन्नीस भारत के 5000 वर्षों के इतिहास की वो तारीख जिसने अगले 5000 वर्षों की नींव रखी। 1000 साल की गुलामी के बाद भारत ने स्वतंत्रता का सवेरा देखा था। स्वतंत्रता के बाद भारत को एक संप्रभु देश के रूप में नई पहचान मिली।
मगर भारत के भाग्य का ये सूरज इतनी आसानी से उदय नहीं हुआ था। इसे तो भारत मां की लाखों संतानें अपने प्राणों की बाजी लगाकर गुलामी के अंधकार से खींच कर लाई थीं। दुर्भाग्य से ये वीर संतानें आज खुद गुमनाम हो चुकी है।
या फिर ये कहना ठीक होगा कि गुमनाम कर दी गई एक राजनीतिक संगठन द्वारा, जिसने योजनाबद्ध तरीके से पिछले छिहत्तर वर्षों में ये नैरेटिव स्थापित किया है कि देश को आजादी सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस के कारण ही मिली है।
मगर इस बात में रत्ती भर भी सच्चाई नहीं है। जाने माने लेखक और चिंतक डॉक्टर मनमोहन वैद्य पांचजन्य के 17 सितंबर 2018 के अंक में लिखते हैं
कि आजादी की लड़ाई का श्रेय किसी एक पार्टी या आंदोलन को देना इतिहास के साथ खिलवाड़ है।
जिस भी संगठन अथवा व्यक्ति को इस देश की सनातन संस्कृति और मिट्टी से प्यार था, वो आजादी की लड़ाई का सिपाही बना हुआ था। ऐसे ही भारत मां के महान सपूत थे Dr. Keshav Baliram Hedgewar. Keshav Baliram Hedgewar जन्मजात क्रांतिकारी स्वभाव के थे।
साल था 1907। अंग्रेजी सरकार ने रिस्ले सर्कुलर के तहत वंदे मातरम के उद्घोष पर प्रतिबंध लगा रखा था। केशव उस समय नील सिटी स्कूल में पढ़ रहे थे। एक दिन स्कूल में अंग्रेज जिला विद्यालय निरीक्षक का दौरा था। केशव को लगा ये अच्छा अवसर है। उन्होंने अपने साथियों के साथ अंग्रेज अफसर के सामने ही सारी क्लास से वंदे मातरम का उद्घोष कराया, जिससे सारा विद्यालय गूंज उठा।
छात्रों ने प्रतिबंध तो तोड़ा ही, ऊपर से माफी मांगने से भी मना कर दिया। नतीजा ये हुआ कि स्कूल दो महीने तक बंद रहा। हार कर सभी छात्रों ने माफी मांग ली, मगर केशव ने माफी मांगने से साफ इनकार कर दिया। बात इतनी बढ़ गई कि नागपुर डिवीजन के चीफ कमिश्नर रेजिनल्ड क्रैडक तक पहुंच गई, जिन्होंने पुलिस महानिरीक्षक सी आर क्लीवलैंड से कहकर केशव को स्कूल से निकलवा दिया। लेखक बी एस हरदास अपनी किताब आर्म्ड स्ट्रगल फॉर फ्रीडम के पेज नंबर तीन सौ बहत्तर पर लिखते हैं
कि केशव बलिराम Hedgewar जब 16 वर्ष के थे तब उन्होंने अपने क्रांतिकारी विचारों वाले साथियों का देशबंधु समाज नाम से एक संगठन बना लिया था, जो स्वतंत्रता संग्राम में अपनी भूमिका निभा रहे थे।
1910 में वे कलकत्ता डॉक्टरी की पढ़ाई करने के लिए गए। कलकत्ता में जाकर अनुशीलन समिति जैसे क्रांतिकारियों के महत्वपूर्ण संगठन उसके साथ वो जुड़ गए। उस समय जो प्रमुख क्रांतिकारी डॉक्टर पांडुरंग खानखोजे, बारीन्द्र घोष, त्रैलोक्यनाथ चक्रवर्ती, कोलकाता में उनके संपर्क में रहे और वहाँ पर क्रांतिकारियों ने उनका नाम कोकीन रखा था। कोकीन के नाम से ही डॉक्टर Hedgewar कोलकाता में क्रांतिकारियों के बीच में प्रसिद्ध थे।
प्रथम विश्व युद्ध के समय 1915 में अंग्रेजी शासन के खिलाफ सैनिक छावनियों में सशस्त्र गदर की योजना बनाने वालों में डॉक्टर Hedgewar भी रास बिहारी बोस और शचीन्द्र सान्याल के साथ शामिल थे।
1916 में केशव डॉक्टरी की उपाधि लेकर नागपुर पहुंचे। वे अगर चाहते तो किसी अस्पताल में नौकरी आरंभ कर सकते थे या स्वयं का चिकित्सालय खोल सकते थे, मगर उनके मन में तो देश को स्वतंत्र कराने की असीम इच्छा थी। The Gazette of Maharashtra State Nagpur division के पृष्ठ 113 पर लिखा है कि प्रथम विश्व युद्ध खत्म होने के बाद अंग्रेजी सरकार का ध्यान भारत में स्वतंत्रता के आंदोलन को कुचलने पर केंद्रित हो रहा था। इसी बीच doctor Keshav doctor B S Moonje का पत्र लेकर लोकमान्य तिलक से मिलने पहुंचे। लोकमान्य तिलक ने उनकी देशभक्ति की भावना को देखकर कहा,
आप कांग्रेस में शामिल होकर स्वतंत्रता की लड़ाई में लग जाओ।
लोकमान्य तिलक के नेतृत्व में नागपुर में होने वाले कांग्रेस के 1920 के अधिवेशन की सारी व्यवस्थाओं की जिम्मेदारी डॉक्टर हर्डीकर और डॉक्टर Hedgewar को दी गई थी। अधिवेशन की व्यवस्थाओं के लिए उन्होंने 1200 स्वयंसेवकों की भर्ती की थी। उस समय डॉक्टर Hedgewar कांग्रेस की नागपुर शहर इकाई के संयुक्त सचिव थे। इसी अधिवेशन में डॉक्टर Hedgewar ने कांग्रेस के समक्ष पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव रखने का सुझाव दिया था। प्रोफेसर राकेश सिन्हा अपनी किताब आधुनिक भारत के निर्माता Dr. Keshav Baliram Hedgewar में लिखते हैं,
मध्य प्रांत में डॉक्टर Hedgewar हजारों कार्यकर्ताओं के साथ असहयोग आंदोलन में बड़ी भूमिका निभा रहे थे। इस समय तक डॉक्टर साहब अंग्रेजी सरकार की आंखों की किरकिरी बन चुके थे। प्रोफेसर राकेश सिन्हा अपनी किताब में लिखते हैं कि 1921 में ब्रिटिश सरकार के खिलाफ भाषण देने के आरोप में डॉक्टर Hedgewar पर मुकदमा चलाया गया। अंग्रेज न्यायाधीश स्माइली ने जब डॉक्टर साहब से उनके बचाव में कुछ कहने को बोला तो उन्होंने जोरदार शब्दों में अंग्रेजी सरकार का विरोध किया, जिसके बाद स्माइली ने उन्हें सजा सुनाते हुए लिखा कि उन्होंने जो अदालत में कहा वो उनके सार्वजनिक भाषण से भी ज्यादा खतरनाक है, इसलिए उन्हें एक साल के लिए जेल में डाला जाता है।
मगर जेल में रहते हुए भी डॉक्टर Hedgewar चुप बैठने वालों में से नहीं थे। उन्होंने 13 अप्रैल 1922 को जेल के अंदर जलियांवाला बाग हत्याकांड विरोध दिवस मनाया और साथ ही क्रांतिकारियों की एक सभा को भी संबोधित किया। एक वर्ष जेल में रहने के बाद 11 जुलाई 1922 को उन्हें रिहा किया गया। उस दिन उनके सम्मान में नागपुर में एक सार्वजनिक सभा का आयोजन हुआ था। समारोह में प्रांतीय नेताओं के साथ साथ कांग्रेस के अन्य राष्ट्रीय नेता हकीम अजमल खां, पंडित मोतीलाल नेहरू, राजगोपालाचारी, डॉक्टर अंसारी, विट्ठल भाई पटेल आदि डॉक्टर Hedgewar का स्वागत करने के लिए उपस्थित थे। प्रकाशन विभाग द्वारा प्रकाशित पुस्तक डॉक्टर Keshav Baliram Hedgewar में डॉक्टर राकेश सिन्हा लिखते हैं।
1925 दशहरे के दिन डॉक्टर साहब ने अपने सहयोगियों भाऊजी कावरे, अन्ना सोहोनी, विश्वनाथ राव केलकर, बालाजी हुद्दार और बापूराव भेदी के साथ मिलकर Rashtriya Swayamsevak Sangh की स्थापना की। मगर स्वतंत्रता प्राप्ति की उनकी प्राथमिकता में तनिक भी परिवर्तन नहीं आया। संघ स्थापना के बाद उनके राजनीतिक और सामाजिक नेताओं के साथ नजदीकी और आत्मीय संबंध बने रहे।
अनिल वर्मा अपनी पुस्तक राजगुरु द इनविंसिबल रेवोल्यूशनरी में लिखते हैं कि शिवराम हरि राजगुरु जैसे क्रांतिकारी डॉक्टर Hedgewar के अनन्य मित्रों में थे। सांडर्स हत्याकांड में राजगुरु का नाम आने के बाद डॉक्टर Hedgewar ने उन्हें उमरेड में भैयाजी दानी के पास अज्ञातवास में रहने के लिए भेजा ताकि वे ब्रिटिश पुलिस से बचे रहें। 1930 में गांधी जी के आह्वान पर सविनय अवज्ञा आंदोलन 6 अप्रैल को दांडी, गुजरात में नमक सत्याग्रह के नाम से शुरू हुआ। नवंबर उन्नीस में ही संघ चालकों की त्रिदिवसीय बैठक में इस आंदोलन को बिना शर्त समर्थन करने का निर्णय संघ में हुआ था। डॉक्टर Hedgewar ने व्यक्तिगत तौर पर अन्य स्वयंसेवकों के साथ इस सत्याग्रह में भाग लेने का निर्णय लिया। उन दिनों अंग्रेजी सरकार ने जंगलों से किसानों के घास काटने और लकड़ी बीनने पर भी पाबंदी लगा रखी थी। डॉक्टर Hedgewar ने इस कानून को तोड़ने के लिए यवतमाल जाने का निश्चय किया। इस सत्याग्रह में हजारों लोग उनके साथ जुड़े। रास्ते में आयोजित एक जनसभा में उन्होंने कहा,
स्वतंत्रता के लिए अंग्रेजों के बूट की पालिश करने से लेकर उसके बूट को पैर से निकालकर उससे उसके ही सिर को लहूलुहान करने तक के सब मार्ग मेरे स्वतंत्रता प्राप्ति के साधन हो सकते हैं। मैं तो इतना ही जानता हूं कि देश को स्वतंत्र कराना है।
इसके बाद वह यवतमाल पहुंचे और भारत माता की जय के उद्घोष के साथ जंगल से चारा काटकर काले कानून को तोड़ दिया। इसके विरोध में अंग्रेजी सरकार ने उन्हें गिरफ्तार कर नौ महीने के कठोर कारावास की सजा सुनाई। सुरुचि प्रकाशन की पुस्तक राष्ट्रीय आंदोलन और संघ के अध्ययन से पता चलता है कि 1931 में डॉक्टर Hedgewar जेल में थे, तब संघ की शाखाओं में उनका संदेश पढ़कर सुनाया जाता था, जो उनके राष्ट्र प्रेम और स्वतंत्रता के प्रेरणादायी विचारों से भरा हुआ था। अपने संदेश में उन्होंने स्वयं सेवकों से आवाहन किया था, देश की स्वतंत्रता नष्ट होकर जब तक सारा समाज बलशाली और आत्मनिर्भर नहीं होता, तब तक हमें किसी सुख को नहीं भोगना है। 9 अगस्त 1942 को गांधी जी ने मुंबई के गोवलिया टैंक मैदान से ऐतिहासिक अंग्रेजों भारत छोड़ो का नारा लगाया। संघ के हजारों स्वयं सेवक भी इस आंदोलन में कूद पड़े। कांग्रेस के नेताओं के साथ संघ के बड़े बड़े अधिकारी जैसे दादा नाइक, बाबू राव बेगड़े और अन्नाजी सिरास चिमूल में भारत छोड़ो आंदोलन के कर्णधार बने हुए थे।
विदर्भ के आष्टी चिमूर क्षेत्र में स्वयंसेवकों ने समानांतर सरकार की स्थापना की और अंग्रेजी हुकूमत के अनेक प्रकार के अमानुषिक अत्याचारों का सामना किया।
उस क्षेत्र में एक दर्जन से अधिक स्वयंसेवकों ने अपने जीवन का बलिदान किया।
डॉक्टर Hedgewar जैसे महान क्रांतिकारियों की तरह ही व्यक्तिगत तौर पर हजारों स्वयंसेवकों ने आजादी की इस लड़ाई में भाग लिया, जिनमें बालाजी रायपुरकर, जयदेव जी पाठक, डॉक्टर अन्ना साहब देशपांडे, रमाकांत केशव देशपांडे, बसंतराव ओक, केदारनाथ सहगल, ज्योति स्वरूप, कृष्ण वल्लभ प्रसाद नारायण सिंह, चंद्रकांत भारद्वाज, माधवराव देवंडे, दत्तात्रेय गंगाधर जैसे संघ के स्वयंसेवक शामिल थे। स्वतंत्रता के बाद Rashtriya Swayamsevak Sangh के कार्यकर्ताओं के सामर्थ्य के कारण ही देश में विस्थापित होकर आए लाखों परिवारों का नया जीवन भारत में आरंभ हुआ।
अंग्रेजों के चले जाने के बाद भी दादरा व नगर हवेली तथा गोवा ये अब भी पुर्तगालियों के नियंत्रण में था। इसलिए 2 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को 100 से अधिक स्वयंसेवकों ने दादरा व नगर हवेली की स्वतंत्रता के लिए पुर्तगालियों की बस्ती पर अचानक आक्रमण कर दिया। उनका नेतृत्व पुणे के माननीय संघ चालक श्री विनायक राव आप्टे कर रहे थे। सेलवास के पुलिस मुख्यालय पर आक्रमण करके वहां पर 175 से अधिक सैनिकों को आत्मसमर्पण करवाया और वहां पर राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा फहरा दिया। इस प्रकार संघ के स्वयंसेवकों ने दादरा और नगर हवेली की स्वतंत्रता के लिए अपना कार्य पूर्ण किया। 1955 में गोवा की स्वतंत्रता के लिए सर्वदलीय राष्ट्रीय संघर्ष में स्वयंसेवकों ने प्रमुख भूमिका निभाई। देश भर के कार्यकर्ता सत्याग्रह के लिए गए। इनका नेतृत्व संघ और जनसंघ के प्रमुख कार्यकर्ताओं ने किया, जिनमें से अनेक पुर्तगाली गोलियों के से घायल हुए। बहुतों ने पुर्तगाली जेलों के अंदर अमानवीय यातनाएं सहन की और उसमें से कुछ का बलिदान भी हुआ। इस प्रकार से संघ के स्वयंसेवकों के नेतृत्व में 1961 में गोवा स्वाधीन हुआ।
डॉक्टर Hedgewar जैसे राष्ट्र ऋषि ने अपने जीवन की अंतिम सांस तक राष्ट्र, समाज, धर्म एवं देश की स्वतंत्रता के लिए संघर्ष किया और समाज में बिखरे हुए लोगों को एकजुट कर राष्ट्र जागरण करने का काम किया। राष्ट्र जागरण की उनकी परंपरा आज भी अनवरत जारी है। उनके दिखाए मार्ग को आत्मसात करके हम भारत की स्वतंत्रता को अक्षुण्ण रख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और हाँ, बेल बटन दबाना ना भूलें। भारत माता की जय।